Hello everyone, welcome back to my channel. My name is Soni and welcome to Soni makeover. तो कैसे हैं आप सब? तो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज की वीडियो हमारी होने वाली है Facial से रिलेटेड और Facial लिया है हमने ये Vlcc का skin brightening facial kit, जो कि फाइव स्टेप Facial किट है हमारा। वन टाइम का Facial किट लिया है मैंने। ये one twenty five M R P था, वन टेन में मुझे ऑन डिस्काउंट मिल गया था। फाइव स्टेप में हमारा ये cleanser, scrub, gel, massage cream and pack है। तो हमारा ये फर्स्ट स्टेप अब हमने स्टार्ट कर दिया है। आपको फर्स्ट स्टेप में क्लींजर मिलेगा और ये हर एक Facial किट में आपको मिलेगा, क्योंकि Facial से पहले हमारे फेस को अच्छे से क्लीन करना ज़रूरी होता है। अगर हमारा फेस क्लीन नहीं होगा तो जितनी भी क्रीम हम अप्लाई करेंगे वो हमारे पोर्स में जाएंगे नहीं और उसका रिज़ल्ट जो है अच्छा आएगा नहीं। वो अपनी जो क्रीम है वो अपना वर्क नहीं कर पाएगी हंड्रेड परसेंट। तो हमें डीप क्लीन करना होगा अपने फेस को अच्छे से। और क्लींजर जो करता क्या है बेसिकली, जब हमारे फेस के अंदर पॉल्यूशन की वजह से जो धूल मिट्टी गंदगी एकदम फिक्स हो चुकी होती है, पोर्स के अंदर जाके बैठ गई होती है, जिद्दी मैल जो होती है जो फेस वॉश से भी नहीं निकलती है, तो हमें उसे डीप क्लीन करना जब होता है तो हम क्लींजर का इस्तेमाल करते हैं। क्लींजर वो डीप क्लीन कर देता है, यानी कि पोर्स को एकदम गंदगी से खाली कर देता है। तो हमें जहाँ जहाँ पे नीड ज़्यादा लग रही है वहाँ वहाँ पे अच्छे से क्लीन करना है। आइज़ एरिया को भी कवर करना है, नेक को भी अच्छे से कवर करना है और नोज़ के जो साइड में यहाँ पे पिन के नीचे जो एरिया है उसे भी अच्छे से क्लीन करना है। क्लींजर की मसाज हमें एक से डेढ़ मिनट तक करना है, उसके बाद वाइप अप कर लेना है और बीच बीच में आपको वाटर का इस्तेमाल करते हुए ही जो है मसाज करनी है। इस क्रीम को अपने फेस में सूखने नहीं देना है या फिर अब्जॉर्ब नहीं होने देना है, नहीं तो जो धूल मिट्टी निकली हुई होती है बाहर वो वापस से स्किन में फिक्स हो जाएगी। इस वजह से आपको वाटर का इस्तेमाल करते रहना है बीच बीच में। तो हमारा जो है क्लींजर का स्टेप पूरा हो चुका है। फेस बहुत अच्छे से हमने क्लीन कर दिया है। क्लीन करने के बाद हमारा जो नेक्स्ट स्टेप है स्क्रब, सेकेंड स्टेप, उसे फॉलो करना है। तो जितने भी क्रीम है पूरा ले लेना है। और गाइस देखिए इसमें जो छोटे छोटे पार्टिकल्स है बहुत माइल्ड है, बहुत सॉफ्ट है। बाकी अदर Facial किट में जो स्क्रब आते हैं उसमें जो दाने होते हैं ना बहुत दरदरे होते हैं, बहुत नुकीले होते हैं। अगर हम उसे हाथों को दबा के मसाज करेंगे तो हमारी स्किन छिल जाती है या ईचिंग होने लगती है। तो आप इस Facial किट में ऐसा कुछ भी नहीं है, बहुत माइल्ड है।
तो बहुत अच्छे से हो जाती है। तो जब भी हम स्क्रब करते हैं तो नोज़ एरिया पे ज़्यादा करना है हमें मसाज, क्योंकि यहाँ पे ब्लैक हेड्स वाइट हेड्स होते हैं। ब्लैक हेड्स वाइट हेड्स जो होते हैं स्क्रब से बहुत हद तक निकल जाते हैं, और जहाँ पे हमें लग रहा है कि डार्कनेस ज़्यादा है वहाँ पे भी करना है। स्क्रब बेसिकली करता क्या है, हमारे स्किन के अंदर जो डेड सेल्स होते हैं स्किन में उसे निकाल देता है, मरी हुई स्किन को जो है निकाल देता है और इस फेस को एकदम स्मूथ बना देता है। तो Facial में देखिए पांच स्टेप आते हैं, किसी किसी में सात स्टेप आते हैं, किसी में आठ, किसी में दस दस स्टेप आते हैं। तो कंफ्यूज नहीं होना है आपको, उसमें मेंशन किया होता है कैसे कौन सा स्टेप यूज़ करना है, तो आप उसे पढ़ के यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। और गाइस देखिए Facial क्या करता है, Facial में ये फाइव स्टेप सेवन स्टेप जो भी होते हैं ये क्या काम करते हैं। तो देखिए Facial करने का मतलब है स्किन पे अच्छा सा ग्लो लाना, फिर स्किन की एकदम क्लीनिंग करना। तो देखिए हम अपने फेस को अच्छे से क्लीन करते हैं क्लींजर से, फिर उसके बाद डेड सेल्स को, वाइट हेड्स ब्लैक हेड्स को रिमूव करते हैं। फिर वाइट हेड्स वगैरह जब रिमूव हो जाते हैं तो स्किन एकदम प्लेन हो जाती है। फिर उसके बाद जेल का इस्तेमाल करते हैं ताकि जो हमने स्क्रब किया है, ब्लैक हेड्स वाइट हेड्स निकाले हैं, स्टीम लिए हैं, तो उसे स्किन को रिलैक्स करने के लिए हमें जेल दिया हुआ होता है। जब स्किन अच्छे से रिलैक्स हो जाती है तब हम मसाज क्रीम से मसाज करते हैं। मसाज करने से हमारे जो ब्लड सर्कुलेशन होता है वो बढ़ जाता है और स्किन स्किन के अंदर जो नसें होती हैं उनकी सेकाई होती है, जिस वजह और और तो और जब हमारा क्लाइंट एकदम रिलैक्स फील करता है, उन स्टेप्स को फील करता है, तब जाके बहुत अच्छा सा ग्लो आता है। और फिर जब हम मसाज किए होते हैं स्किन में थोड़ा सा ढीलापन जो आता है, या फिर स्किन को एकदम टाइट करने के लिए हम फेस पैक लगाते हैं। तो ये सब प्रोसेस से जब हमारी स्किन गुजरती है तब जाके हमारे फेस पे अच्छा सा ग्लो आता है। तो देखिए जब हमने स्क्रब किया ना, स्क्रब करने के बाद स्टीम लेके भी स्क्रब किया है, उसके बाद फेस पे अच्छे से स्क्रब को रिमूव किया है और उसके बाद पिन से हमने अच्छे से ब्लैक हेड्स और वाइट हेड्स को रिमूव किया है। गाइस अगर आपके नोज़ पे ब्लैक हेड वाइट हेड नहीं है तो आप इस स्टेप को स्किप कर सकते हैं, लेकिन फिर भी आप करना चाहते हैं तो एकदम लाइट हैंड से ऐसे ही पिन को चला ले स्किन पे, उसके बाद नेक्स्ट स्टेप को फॉलो करें। और जिनको नहीं है वो ज़्यादा छेड़छाड़ नहीं करें उन स्किन पे, नहीं तो वाइट हेड्स ब्लैक हेड्स आने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो देखिए हमने हल्के हाथों से रिमूव कर लिया है। अब उसके बाद हम एक्सेस जो थोड़ा बहुत स्क्रब के दाने हैं वो रिमूव कर लेंगे। उसके बाद हमारा थर्ड स्टेप है जेल, ठीक है। तो जेल के बारे में मैंने बता दिया है। जेल जो होता है हमारे स्किन को अब रिलैक्स करेगा। इसे लगाने के बाद एकदम ठंड जैसा महसूस होता है, स्किन एकदम कूल हो जाती है। स्टीम जो लिए होते हैं जिसकी गर्माहट को ये दूर कर देता है।
और इसकी जो मसाज है हमें इसे अपवर्ड डायरेक्शन में करना है, पाम का इस्तेमाल नहीं करना है, फिंगर का ही इस्तेमाल करना है और स्किन को अपलिफ्ट करना है। और इसमें जो टोनर रोज़ वाटर है उसमें यूज़ नहीं करना है। इसकी मसाज हमें तब तक करनी है जब तक कि हमारे स्किन में अच्छे से अब्जॉर्ब ना हो जाए, ठीक है। उसके बाद हमें नेक्स्ट स्टेप को फॉलो करना है। आप चाहे तो जब ये स्किन में अब्जॉर्ब हो जाएगा तो आप चाहे तो इसे बिना क्लीन किए नेक्स्ट स्टेप को फॉलो कर सकते हैं, लेकिन अगर आप चाहते हैं क्लीन करना तो आप इसे क्लीन भी कर सकते हैं। तो अब अब ये क्रीम जो है अच्छे से अब्जॉर्ब हो चुकी है। हमने हल्का हल्का सा क्लीन किया है, ज़्यादा स्किन को प्रेस नहीं करना है स्पंज में। तो देखिए ये हमारा फोर्थ स्टेप है Facial क्रीम, जो कि मसाज क्रीम है, और पूरा मसाज क्रीम निकाल लेना है। ऑल ओवर फेस पे, नेक पे अच्छे से लगा के इसे अपवर्ड डायरेक्शन में मसाज करनी है। और बहुत से लोग पूछते हैं कि हमें मसाज क्रीम कितनी देर तक करनी है। तो गाइस देखिए, अगर आपकी जो क्रीम है जब तक अब्जॉर्ब नहीं होती है स्किन में तब तक आपको मसाज करते रहना है। दस से पंद्रह मिनट तक कम से कम मसाज करना है। और गाइस देखिए, बहुत से क्रीम जो Facial किट में आती हैं उनमें वाटर का या फिर टोनर का इस्तेमाल करना पड़ता है, लेकिन इस क्रीम में कुछ भी यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। आप जितना मसाज करेंगे इस क्रीम से उतना ही ऑयल निकलता है और क्रीम गायब हो जाएगी और आपके फेस पे सिर्फ और सिर्फ ऑयल दिखाई देगा। तो आपको ये सब करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ये मतलब रोज़ वाटर या टोनर का इस्तेमाल नहीं पड़ेगा, आप करना नहीं पड़ेगा, ठीक है। और गाइस देखिए, अगर आपकी स्किन ऑयली है या फिर आपके स्किन पे पिंपल्स है तो आपको ज़्यादा मसाज नहीं देनी है स्किन पे, ठीक है। क्योंकि देखिए जब हम आ, मसाज करते हैं तो हमारे स्किन में एक हीट क्रिएट होती है। हीट क्रिएट होने की वजह से हमारे स्किन और ऑयली हो जाएगी, या फिर हीट की वजह से हमारे स्किन में, यानी कि स्किन में जब गर्माहट आ जाती है तो पिंपल्स वगैरह निकलने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं और ज़्यादा हो जाते हैं। जिनको पिंपल्स ऑलरेडी हैं या फिर उनके पिंपल्स पे ज़्यादा मसाज करेंगे तो क्लाइंट को रिलैक्स फील होने के बजाय वो इरिटेट हो जाएगा। तो आपको मसाज ज़्यादा नहीं देनी है। अगर क्लाइंट बोलता है, जिद करता है, तो उन्हें ये बात अच्छे से समझाएं, क्योंकि क्लाइंट को क्या देख के, जो देखता है वही करवाता है, लेकिन हमें इस चीज़ की नॉलेज होनी चाहिए कौन से स्किन पे कितना मसाज देना है और कैसे करना है। और गाइज़ ये जिनकी स्किन ऑयली और पिंपल्स वाली है उन पे स्टीम को भी अवॉइड करना है, थोड़ा बहुत दे के स्टॉप कर देना है, ठीक है।
और बहुत से लोग पूछते हैं कि मैम कौन सी स्किन पे कौन सा Facial सूट करेगा, कैसे पता लगाएं। तो देखिए ये सब बहुत डीप नॉलेज है, हम एक वीडियो में नहीं दे पाएंगे, लेकिन फिर भी शॉर्टकट में मैं बता देती हूँ। अगर जिनकी स्किन फेयर है तो वो कोई भी कंपनी का Facial करवा सकता है, उन पे सब अच्छे सूट कर ले जाएंगे अच्छे से। गोल्ड का ज़्यादा सूट करता है फेयर स्किन टोन पे। और अगर रही बात सांवली स्किन वालों के लिए तो उन पे डायमंड का Facial बहुत सूट करते हैं, मतलब बहुत अच्छे से सूट करता है, बहुत अच्छा ग्लो लाता है, स्किन में शाइन आ जाती है। तो आप जो है आ, आ, मतलब जो सांवली स्किन वाले हैं वो डायमंड का Facial यूज़ करें और गोरे लोग जो हैं वो गोल्ड का, ठीक है। और ब्लीच की बात रहती है तो बहुत से लोग पूछते हैं कि मैम क्या जो Facial किट जिस ब्रांड की है हमें उसी ब्रांड का यूज़ करना है ब्लीच, या अदर ब्रांड का चल जाएगा, या फिर हमने गोल्ड का Facial कराया है और डायमंड का Facial ब्लीच यूज़ कर सकते हैं क्या। तो गाइस देखिए ऐसा कुछ भी नहीं है, आप यूज़ कर सकते हैं अलग अलग कंपनी की, ठीक है। आप अगर गोल्ड का कर रहे हैं Facial तो आप डायमंड का कर सकते हैं ब्लीच, ऐसा कुछ भी नहीं। अगर लेकिन आपके पास गोल्ड का ब्लीच है तो आप उसे यूज़ करें, क्योंकि बहुत अच्छा ग्लो आएगा, मतलब वो अच्छा होगा, ग्लो तो सबसे आएगा, लेकिन वो एक ब्रांड का हो जाएगा तो बहुत अच्छा हो जाएगा। तो आप ऐसे कर सकते हैं। तो देखिए जितने भी स्टेप्स मैंने दिखाए हैं वो सारे स्टेप्स जो है हमारे मसाज के ही है और आंखों पे अच्छे से देना है मसाज। और जो हमारा ये जो थर्ड आई वाला पार्ट है वहाँ पे हमें एकदम अच्छे से प्रेस करके अपवर्ड डायरेक्शन में लेके जाना है, आईब्रो को पिंचिंग करना है। ये बहुत अच्छा स्टेप है, इससे क्लाइंट को बहुत रिलैक्स फील होता है। और ये हमारा अपलिफ्ट वाला एरिया है जहाँ पे जिसको डार्क सर्कल ज़्यादा है तो वे स्टेप कर सकते हैं। नोज़ एरिया पे कॉर्नर वाले साइड में करना है। उसके बाद जिनको डबल चिन की प्रॉब्लम है आपको ये स्टेप ज़रूर देना है, उनको अपलिफ्ट करना है स्किन को। और डबल चिन वाले लोग के लिए ये भी स्टेप बहुत अच्छे हैं। तो जितने स्टेप दिखा रही हूँ चिन के साइड में वो डबल चिन वालों के लिए अच्छा है, जिनकी स्किन लूज़ हो चुकी है वो इस स्टेप को ज़रूर करें। अब ये हमारा Facial का लास्ट स्टेप है प्रेस पॉइंट। प्रेस पॉइंट बहुत ज़रूरी है। तो देखिए प्रेस पॉइंट कहाँ कहाँ है, चिन एरिया पे, लिप्स के कॉर्नर में, नोज़ के कॉर्नर में, थर्ड आई के एरिया में और यहाँ फोरहेड पे, ईयर के नीचे। तो ये हमारे प्रेस पॉइंट है। उसके बाद हमारा जो Facial है वो कंप्लीट हो जाता है। अच्छे से क्लीन करना है, ज़्यादा रगड़ के नहीं क्लीन करना है। उसके बाद हमें फेस पैक लगाना है। फेस पैक को हमें अपवर्ड डायरेक्शन में नीचे से ऊपर की साइड में लगाना है। वीडियो थोड़ी थोड़ी सी ब्लर हो गई थी। उसके बाद इसे हमें सेमी ड्राई यानी कि अस्सी परसेंट ड्राई करना है, हंड्रेड परसेंट ड्राई बिल्कुल नहीं करना है, नहीं तो आपकी स्किन ड्राई पड़ जाएगी।
तो खिंचाव ज़्यादा हो जाएगा। और क्लाइंट को मना करना है कुछ भी बोलने से, नहीं तो स्किन जो है फटने लगेगी, ठीक है। मतलब तो देखिए अब हमारा जो है हमने आइज़ एरिया पे ये कॉटन लगा दिया है, इससे क्लाइंट की आंखों में जो भी क्रीम वगैरह गई होती है, जलन वगैरह होती है, वो इसे ठंडा करता है आंखों को। तो देखिए सेमी ड्राई हो चुका है। उसके बाद हम इसे गीले हाथ से पहले इसे अच्छे से वापस से गीला करेंगे, उसके बाद ही हम क्लीन करेंगे, वाइप अप करेंगे। अगर आप डायरेक्टली इसे क्लीन करने की कोशिश करेंगे तो इससे आपको जो हमारा स्पॉन्ज है बहुत ज़्यादा घिसना पड़ेगा फेस में, तब ये निकलता है, नहीं तो ये अच्छी बात नहीं है। Facial के तुरंत बाद आपको क्लाइंट को कहना है कि धूप में बिल्कुल ना जाए, फेस वॉश को अगले दिन अच्छे से वॉश करे, अभी ना कुछ यूज़ करे, कोई क्रीम कोई फाउंडेशन कुछ भी यूज़ ना करे, फेस को एज it is moisturiser लगा के छोड़ दें।